Now will discuss about growth models. तो जैसा कि हम देख रहे हैं हमारे यहाँ जो ह्यूमन population है वो तेज़ी से बढ़ रही है और एक तरह से वो अनब्रिडल्ड या अनकंट्रोल्ड वे में है। तो क्या अदर एनिमल्स के साथ जो डिफरेंट एनिमल्स, क्या उनमें भी ऐसा होता है कि वो बिल्कुल अनकंट्रोल्ड वे में population डेंसिटी उनकी इंक्रीज होती है, population बढ़ती है? तो इसी को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे टू growth models दिए गए हैं। तो उसमें एक है एक्सपोनेंशियल ग्रोथ एंड दूसरा है लॉजिस्टिक ग्रोथ। तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, तो इससे ये चीज़ें हमें समझ में आएंगी कि एक्चुअली क्या होता है यहाँ पे। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि ये जो आप यहाँ पे ग्राफ देख रहे हैं, ये जो रेड से दिखाई दे रहा है ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ को रिप्रेजेंट करता है। तो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ में आप देख रहे हैं बिल्कुल ये तेज़ी से ऊपर की तरफ जा रहा है और इसमें ये इस तरह का, ये दूसरा वाला लॉजिस्टिक ग्रोथ है। तो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ या एक्सपोनेंशियल स्टेज कब मिलती है? एक्सपोनेंशियल स्टेज तब मिलती है जब रिसोर्सेज यानी कि food and space availability is जो है वो अनलिमिटेड हो। When resources and आप कह सकते हैं कि फूड एंड स्पेस जो है, तो वो अगर उसकी जो अवेलेबिलिटी है वो अनलिमिटेड है, मतलब इतना ज़्यादा है कि उसमें फिर वो कमी नहीं है किसी चीज़ की, कितने भी population बढ़े उनके लिए दिक्कत नहीं है। तो when resources in habitat are unlimited, each species has ability to realise fully its innate potential to grow in number. तो जितना उसकी पोटेंशियल है उतना वो तेज़ी से बढ़ेगा, जितना ज़्यादा उसमें उसके पास रिसोर्सेज हैं उसके हिसाब से वो तेज़ी से बढ़ेगा। तो बहुत तेज़ी से ग्रोथ होने की वजह से हम देख रहे हैं एक जैसे बैक्टीरिया की ग्रोथ होती है कॉलोनी की, तो वन से टू, टू से फोर, फोर से, तो इस तरह से बहुत तेज़ी से ग्रोथ होती है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं ये बिल्कुल बढ़ता जा रहा है ऊपर की तरफ, तो population तेज़ी से इंक्रीज होती है। तो इस तरह की ग्रोथ को हम लोग बोलेंगे एक्सपोनेंशियल ग्रोथ। और इसको अगर हम लोग को कैलकुलेट करना हो तो हम लोग कैसे करते हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका एक फार्मूला दिया हुआ है। तो इसमें जो एन है वो साइज ऑफ population है, बी यहाँ पे बर्थ रेट है, डी यहाँ पे डेथ रेट है। तो इस तरह से ना ये नंबर नहीं, ये डेथ रेट है, पर कैपिटा बर्थ और डेथ जो है वो ये चीज़ है। तो then increase or decrease in N during a unit time period, अगर किसी यूनिट टाइम पीरियड के लिए हम निकालें तो क्या आएगा, D N upon D T, उसको हम लोग कह सकते हैं एक यूनिट टाइम का ये रेट है, इंक्रीज और डिक्रीज है। तो उसके लिए हम लोग बर्थ और death rate B minus D into N, B minus D को हम लोग आर भी कहते हैं। तो जो हमारा यहाँ पे इक्वेशन डेराइव होगा वो क्या होगा, D N upon D T equal to R into N. आप मैथ में भी इस तरह से बहुत सारी चीज़ें स्टडी कर चुके हैं, फिजिक्स में भी आप पढ़ते होंगे कि कोई भी एक यूनिट टाइम के लिए अगर कोई भी चीज़ कैलकुलेट करनी है तो उसको हम इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये यूनिट टाइम के अंदर जो डिक्रीज या इंक्रीज है या हम कह सकते हैं रेट है, उसको हम लोग इस तरह से निकालते हैं। तो यहाँ पे आर जो आएगा वो intrinsic rate of natural increase होगा। तो इस तरह से ये ये चीज़ आएगी। अगर हम कैलकुलस से इसको वो करें, मैनिपुलेट करें, तो ये फार्मूला आएगा N T equal to N zero E to power R into T. यहाँ पे एन ज़ीरो जो है वो इनिशियल population डेंसिटी है और आफ्टर टाइम टी जो population डेंसिटी होगी वो होगी एन टी। तो इस तरह से दोनों किसी भी कंपोनेंट्स को आप रख करके उसके वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये आपका एक्सपोनेंशियल ग्रोथ के बारे में है कि एक्सपोनेंशियली ग्रोथ मतलब जब रिसोर्सेज आपके एबंडेंट हो, उसमें कोई कमी नहीं हो, तो फिर क्या होगा, जो population होगी वो तेज़ी से ग्रोथ करेगी। इसी को एक्सपोनेंशियल are geometric growth भी बोलते हैं, जो कि बढ़ता जाता है। ऐसा आप किसी बैक्टीरिया वगैरह केस में इजीली देख सकते हैं कि वहाँ पे बहुत तेज़ी से ग्रोथ होती है।